Hi, welcome to BioLogics once again and CSIR series 2020. So this is the lecture number 6 of photosynthesis. अभी तक हम लोग Photosynthesis के बारे में काफ़ी कुछ डिस्कस कर चुके हैं और आज हम जो डिस्कस करने जा रहे हैं उस टॉपिक का नाम है Photorespiration, है ना। Photorespiration को हम C2 Cycle भी बोलते हैं। क्यों बोलते हैं अभी हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। इससे पहले मैंने क्या डिस्कस किया था आपके साथ, C3 Cycle, ठीक है। तो जल्दी से एक बार C3 Cycle को हम देख के रिवाइज कर लेते हैं, है ना, ताकि एक फ्लो बन जाए वापस, है ना। सिंपल, आपने लास्ट लेक्चर फॉलो किया होगा तो आपको जल्दी से याद आ जाएगा। ये है आपका C3 Cycle, है ना। जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ें थी मैं बता देता हूँ। C3 Cycle जो है वो आपका तीन स्टेप्स में हुआ था, कार्बोक्सिलेशन, रिडक्शन, रीजनरेशन, ठीक है। तो साइकिल में तीन C O two, three C O two enters into the C3 cycle, okay. और तीन सी ओ टू के एंटर करने से एक ग्लिसरीएल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट आपका रिलीज होता है। One glyceraldehyde three phosphate is released, okay, on entering three carbon dioxide into the C3 cycle. और इसमें आपके टोटल जब तीन कार्बन डाइऑक्साइड का रिडक्शन होता है, ठीक है, रिडक्शन याद रखना, इसमें कार्बन डाइऑक्साइड का क्या हो रहा है, रिडक्शन हो रहा है। तो जब यहाँ पे रिडक्शन होता है तो आपके टोटल नाइन एटीपीज यूटिलाइज होते हैं, सिक्स एटीपी यहाँ पे और थ्री एटीपी यहाँ पे, है ना। तो एक सी ओ टू को यूटिलाइज करने में कितने होंगे, अगर थ्री सी ओ टू को यूटिलाइज रिड्यूस करने में C3 cycle nine ATP use कर रहा है तो वन एटीपी के लिए थ्री एटीपी यूज़ करेगा, है ना। टू एटीपी यहाँ पे और वन एटीपी यहाँ पे। तो ये सारी चीज़ें मैं आपको वहाँ पे बता चुका था, ठीक है। अब मैं एक चीज़ आपको वहाँ पे बताना भूल गया था कि इसका जो फाइनल प्रोडक्ट होता है वो तो होता है ग्लिसरीएल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट, है ना, and that is three carbon compound, इसलिए इसको बोलते हैं C3 Cycle, ये चीज़ बताई थी। लेकिन क्या होता है कि जब दो ग्लिसरीएल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट यहाँ से रिलीज होते हैं तो ये दो ग्लिसरीएल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट मिलके एक ग्लूकोज मॉलिक्यूल बनाते हैं, है ना, क्योंकि एक ग्लूकोज मॉलिक्यूल में कितने कार्बन होते हैं, सिक्स होते हैं, है ना। तो यहाँ पे जब थ्री कार्बन एंटर कर रहे हैं तो थ्री कार्बन कंपाउंड रिलीज हो रहा है, ठीक है। अब दो ग्लिसरीएल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट बनने के लिए कितने कार्बन चाहिए, सिक्स कार्बन चाहिए। इसका मतलब सिक्स सी ओ टू एंटर करेगा, है ना, तब जाके आपका एक ग्लूकोज बनेगा। तो क्या होगा कि जब तीन कार्बन डाइऑक्साइड एक बार एंटर किया, एक ग्लिसरीएल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट बन गया, फिर दोबारा तीन कार्बन डाइऑक्साइड इसमें एंटर करेंगे, थ्री कार्बन डाइऑक्साइड एंटर करेंगे और दूसरा ग्लिसरीएल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट बन जाएगा, फिर दो ग्लिसरीएल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट मिलके एक ग्लूकोज मॉलिक्यूल बनते हैं, ठीक है। तो एक ग्लूकोज मॉलिक्यूल बनने के लिए आपके सिक्स कार्बन डाइऑक्साइड एंटर करेंगे C3 Cycle में। ये सब चीज़ें नोट करते जाइए, यहीं से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है।
तो six C O two will enter into the C three cycle to form one molecule of glucose, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए एक ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट को बनने के लिए या थ्री कार्बन डाइऑक्साइड को रिड्यूस करने के लिए आपके नाइन ए टी पी और सिक्स N A D P H use होता है, ठीक है, याद होगा आपको। तो एक ग्लूकोज बनने के लिए और सिक्स सी ओ टू को रिड्यूस करने के लिए कितने ए टी पी और एन ए डी पी यूज होंगे, बस जस्ट डबल कर दीजिए, eighteen A T P and twelve N A D P H, इसका डबल हो जाएगा twelve N A D P H and eighteen A T P, six यहाँ पे इतना, यहाँ पे कितने हो जाएंगे ट्वेल्व और थ्री यहाँ पे इसका मतलब सिक्स, तो ट्वेल्व और सिक्स एटीन एटीपी यूज़ होंगे आपके वन ग्लूकोज मॉलिक्यूल को फॉर्म करने के लिए C3 Cycle से, ठीक है। तो ये था C3 Cycle के बारे में। ओके, अब हम लोग आते हैं Photorespiration पे। तो Photorespiration क्या होता है, देखो सिंपल सिंपल वे में अगर मैं आपको समझाऊं तो क्या होता है कि जब प्लांट लाइट की प्रेजेंस में Photosynthesis करने के बजाय बजाय रेस्पिरेशन करने लग जाए, है ना, मतलब उसको बनाना था ग्लूकोज लेकिन वो ग्लूकोज का ब्रेकडाउन करने लग जाए, तो ये कैसा है, एक तरीके सा नेगेटिव, एक तरीके का नेगेटिव Pathway हो गया प्लांट के लिए, जो प्लांट के लिए हार्मफुल हो, हो, होता है, है ना, प्लांट के लिए आ, अच्छा नहीं होता, ठीक है, नेगेटिव Pathway होता है प्लांट के लिए। कौन सा, Photorespiration. क्यों? क्योंकि यहाँ पे लाइट की प्रेजेंस में प्लांट Photosynthesis नहीं कर पाता, प्लांट के अंदर रेस्पिरेशन शुरू हो जाता है, मतलब ब्रेकडाउन ऑफ ग्लूकोज शुरू हो जाता है। तो ये तो अच्छा है नहीं, है ना, क्योंकि वो लाइट की प्रेजेंस में ही तो Photosynthesis कर पाता है, लेकिन अब वो Photosynthesis नहीं कर पा रहा। तो Photorespiration में क्या होता है, Photosynthesis इनहिबिट हो जाता है, समझ रहे हो। इनहिबिट क्यों हो जाता है, इसका एक कारण और सबसे मेन कारण जो है वो ये है कि जो इसमें RuBisco enzyme होता है ना, RuBisco enzyme जो सबसे पहले CO2 को एक्सेप्ट करके राइबुलोस फाइव राइबुलोस फाइव फॉस्फेट को कन्वर्ट करता है थ्री फॉस्फोग्लिसरेट में। तो ये जो RuBisco होता है ना, इसके पास होती है डुअल एक्टिविटी, ठीक है। कौन कौन सी डुअल एक्टिविटी होती है, ये इसके पास Carboxylase activity भी होती है और Oxygenase activity भी होती है, मतलब कि ये CO2 को भी एक्सेप्ट कर सकता है और ऑक्सीजन को भी एक्सेप्ट कर सकता है, समझ रहे हो इस चीज़ को, है ना। तो कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन दोनों के दोनों एक दूसरे के साथ compete करते हैं, किसके लिए, सेम सबस्ट्रेट के लिए। सेम सबस्ट्रेट क्या है, ribulose five phosphate. So carbon dioxide and oxygen compete with each other for the same substrate, that is ribulose five phosphate, and for the same active, same binding site present on ribulose sorry RuBisCO enzyme. समझ रहे हो, वो सेम सबस्ट्रेट के लिए भी दोनों compete करते हैं और सेम बाइंडिंग साइट के लिए भी compete करते हैं जो कि RuBisco enzyme पे प्रेजेंट है, ठीक। तो क्या होता है कि जहां अगर प्लांट के आसपास ऑक्सीजन लेवल बढ़ जाता है, ठीक है, और कार्बन डाइऑक्साइड लेवल कम हो जाता है। तो क्या होता है, अब एनवायरनमेंट में ऑक्सीजन ज़्यादा हो गया है तो क्या होगा, RuBisco क्या करेगा, ऑक्सीजन अपनी तरफ अट्रैक्ट करने लगेगा, मतलब ऑक्सीजन को यूज़ करने लगेगा इंस्टीड ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है। तो क्या होगा कि जो RuBisco है उसकी Oxygenase activity एक्टिवेट हो जाएगी, ठीक है, और ऑक्सीजनेशन वो करेगा, ठीक है। पहले वो कार्ब कार्बो कार्बो पहले वो क्या कर रहा था, कार्बोक्सिलेशन कर रहा था, सी ओ टू को एक्सेप्ट कर रहा था, लेकिन अब ऑक्सीजन ज़्यादा हो गया एनवायरनमेंट में तो वो ऑक्सीजन को एक्सेप्ट करेगा, है ना। और आपको पता है कि ऑक्सीजन के प्रेजेंस में क्या होता है, रेस्पिरेशन होता है। तो यहाँ पे क्या होगा, पहले Photosynthesis हो रहा था, लेकिन जब ऑक्सीजन एनवायरनमेंट में बढ़ गया प्लांट के आसपास तो रेस्पिरेशन होने लग गया, इसलिए इसको बोलते हैं Photorespiration. I hope यहाँ तक आपको एक समझ में आया होगा कि Photorespiration किसको बोलते हैं, है ना। अब हम थोड़ा बहुत इसके बारे में थ्योरी समझ पढ़ते हैं और इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स स्टार्ट करते हैं डिस्कस करना, है ना। तो Photorespiration क्या है, Photorespiration को हम एक नाम से और बोलते हैं, वो क्या है, ऑक्सीडेटिव फोटोसिंथेटिक कार्बन साइकिल, ठीक है। देखो एक इंपॉर्टेंट चीज़ आपको मैं बता रहा हूँ, याद रखना। कभी कभी क्या होता है, इनडायरेक्ट नेम्स पूछते हैं एग्जाम में, है ना, कि ऑक्सीडेटिव फोटोसिंथेटिक कार्बन साइकिल किसको बोलते हैं, कौन से Pathway को बोलते हैं इनमें से, तो आपको ऑप्शन में दे दिया जाएगा photorespiration, dark reaction, light reaction, है ना, और आपको करेक्ट आंसर चूज करना होगा। तो Photorespiration को क्या बोलते हैं, ऑक्सीडेटिव फोटोसिंथेटिक कार्बन साइकिल। अब यहाँ पे देखो सिंपल सा याद करने का तरीका है, कुछ नहीं। Dark Reaction जब मैंने पढ़ाया था C3 Cycle, तो बताया था कि उसको क्या बोलते हैं, फोटोसिंथेटिक कार्बन रिडक्शन साइकिल। तो याद रखना हमेशा के लिए कि जो Dark Reaction होता है, जो C3 Cycle होता है, उसको वो रिडक्टिव Pathway होता है, है ना, उसमें कार्बन डाइऑक्साइड का रिडक्शन होता है, ठीक, ओके। लेकिन जो Photorespiration है ये ऑक्सीडेटिव Pathway है, यहाँ पे ऑक्सीजन ऐड हो रहा है, ऑक्सीजन यूज़ हो रहा है। तो आपको पता है कि जहाँ पे भी ऑक्सीजन यूज़ होता है, जहाँ पे भी ऑक्सीजन यूटिलाइज होता है, वो ऑक्सीडेटिव Pathway होता है। तो Photorespiration आपको तो नाम से भी याद हो जाएगा कि रेस्पिरेशन में तो ऑक्सीजन यूज़ होता है, तो इसका मतलब ये ऑक्सीडेटिव Pathway है, इसका मतलब ये ऑक्सीडेटिव फोटोसिंथेटिक कार्बन साइकिल है। और C3 Cycle उसमें क्या होता है, कार्बन डाइऑक्साइड यूज होता है, कार्बन का रिडक्शन होता है, तो ये क्या है, फोटोसिंथेटिक कार्बन रिडक्शन साइकिल। तो इन दोनों नेम्स में आप कंफ्यूज मत होना, याद रखना, कॉपी में नोट कर लो, एग्जाम में पूछा जा सकता है, ठीक है। तो ये चीज़ हो गई इसके नाम के बारे में, ठीक है। अब चलते हैं इसके काम के बारे में। काम क्या करता है ये, तो जो Photorespiration है, this is a process That competes with the Calvin cycle. आपको समझ में आ ही गया होगा कि ये Calvin Cycle के साथ कम्पीट करता है, है ना। जब Photorespiration होता है तो Calvin Cycle नहीं होता, ये इनहिबिट कर देता है Calvin Cycle को, है ना। क्योंकि Calvin Cycle में क्या होता है, आपने पढ़ा था कि RuBisco कार्बन डाइऑक्साइड को यूज़ करता है, लेकिन जब ऑक्सीजन एनवायरनमेंट में ज़्यादा हो गया है तो कार्बन डाइऑक्साइड को तो RuBisco यूज़ नहीं करेगा नहीं, तो क्या स्टार्ट हो जाएगा, Photorespiration शुरू हो जाएगा। तो अगर Photorespiration हो रहा है तो Dark Reaction नहीं होगी, मतलब C3 Cycle नहीं होगी, और अगर Photorespiration नहीं हो रहा तो C3 Cycle होगी। तो दोनों क्या एक दूसरे के कॉम्पिटिटर्स हैं, है ना। लेकिन जब Photorespiration होने लगता है तो वो C3 Cycle के ऊपर हावी हो जाता है, है ना, डोमिनेट कर जाता है। तो Photorespiration is a process that competes with the Calvin cycle because in this process RuBisco enzyme oxygenates ribulose bis, uh, ribulose phosphate, ठीक है। RuBisco oxygenates, RuBisco oxygenates ribulose 5 phosphate, ठीक है। Instead of carboxylation of RuBP, instead of carboxylation of RuBP, पहले कार्बोक्सिलेशन हो रहा था, अब क्योंकि एनवायरनमेंट में ऑक्सीजन ज़्यादा है तो यहाँ पे ऑक्सीजनेशन होगा। तो ये चीज़ आपको समझ में आ गई होगी, गुड। अब ये कब कब होता है, है ना, Photorespiration कौन सी कंडीशंस में होता है। पहली कंडीशन तो आपको समझ में आ गई कि एनवायरनमेंट में जब ऑक्सीजन का लेवल ज़्यादा हो जाए, ठीक है, तो photorespiration, during photorespiration photosynthesis is inhibited in C3 plants, okay. C3 plants में Photosynthesis रुक जाता है जब Photorespiration का प्रोसेस धीरे धीरे बढ़ता है, है ना। जब ऑक्सीजन का लेवल बढ़ता है तो Photosynthesis रुक जाता है, किसमें, C3 plants में। And this occurs due to the following condition. वो कंडीशन कौन कौन सी है, पहला है high sorry high oxygen concentration, oxygen concentration बढ़ जाए, पता ही चल गया आपको। दूसरा है लो CO2 concentration, उसमें भी हो सकता है CO2 का कॉन्सेंट्रेशन लो जाएगा तो अपने आप क्या होगा, ऑक्सीजन यूज करने लगेगा RuBisco enzyme, ठीक है। थर्ड है हाई लाइट इंटेंसिटी, और तीसरा क्या है, जब लाइट की इंटेंसिटी बहुत ज़्यादा होगी तब भी क्या होगा, ऑक्सीजनेशन होगा RUBP का, है ना, Oxygenase activity RuBisco की बढ़ जाएगी, ठीक है। और फोर्थ कंडीशन है हाई टेम्परेचर। तो ये चार कंडीशन आपको याद रखने हैं, high oxygen concentration, low carbon dioxide concentration, high light intensity and high temperature. In these four conditions the photorespiration process activates. समझ में आया? गुड। अब चलते हैं आगे, ठीक है। वारबर्ग इफेक्ट बोलते हैं इसको, मैं बताऊंगा क्यों। Photorespiration को वारबर्ग इफेक्ट भी बोला जाता है, बाद में डिस्कस करेंगे। अब आते हैं इसके इंपॉर्टेंट एंजाइम पे, ठीक है।
तो इसमें जो RuBisco होता है ना, RuBisco बहुत इंपॉर्टेंट एंजाइम है, ठीक है। इसके बारे में आपको अच्छे से समझना होगा। अब जितने भी साइकिल्स आएंगे, दो ही साइकिल बचे हैं इसके बाद Photosynthesis में, एक तो सी फोर साइकिल और एक कैम पाथवे। तो RuBisco सब जगह इन्वॉल्व है और इसका सब जगह अलग अलग टाइप से यूज़ होता है। तो RuBisco है बाईफंक्शनल एंजाइम, पता चल चुका है आपको, ठीक है। It catalyse both carboxylation and oxygenation of R U B P, है ना। इसके पास दोनों एक्टिविटीज़ होती है, ठीक है। जब इसको जिसकी ज़रूरत होती है ये करने लग जाता है, समझ रहे हो। उसके बाद क्या होता है, at low concentration of carbon dioxide RuBisCO performs oxygenase activity. ये तो समझ में आ गया, ठीक है। अब क्या होता है, oxygen and carbon dioxide compete for the same substrate that is RuBP and for the same active site of RuBisCO. ये भी चीज़ मैंने आपको समझा दी है ना। अब देखो यहाँ तक आपको अच्छे से सब कुछ समझ में आ गया है। तो अब हम C2 Cycle discuss कर लेते हैं जल्दी से, है ना, कि C2 Cycle कैसे कैसे होता है और उसके बारे में कौन कौन सी ऐसी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो बार बार कई बार एग्जाम में पूछी गई हैं और पूछी जा सकती हैं। और C2 Cycle बहुत इंपॉर्टेंट है, सी थ्री से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, एग्ज़ाम के पर्सपेक्टिव से, एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि ये थोड़ा सा अलग है, है ना। और जो भी चीज़ें थोड़ी सी एक्सेप्शनल अलग होती है ना, वो स्पेशल होती हैं एग्जाम के लिए, ठीक है। तो C2 Cycle को बहुत अच्छे से समझिए, इसको छोड़ के नहीं जाना, ठीक है ना। तो सबसे पहला जो क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है कि C2 Cycle या C2 pathway में कौन कौन से ऑर्गेनल्स इन्वॉल्व होते हैं, सेल ऑर्गेनल्स इन्वॉल्व होते हैं, तो याद रखना सी पी एम, ठीक है, C P M, C for chloroplast, P for peroxisome, M for mitochondria. और ये सीक्वेंस भी याद रखना है आपको, सी पी एम, पहले क्लोरोप्लास्ट आएगा, फिर पेरोक्सिसोम आएगा, फिर माइटोकॉन्ड्रिया आएगा। अब देखते हैं, स्टार्ट करते हैं हम अपना C2 Cycle जो कि क्लोरोप्लास्ट से स्टार्ट होता है, ठीक है। आपको पता है कि Calvin Cycle या Dark Reaction या लाइट रिएक्शन कहाँ होता है, क्लोरोप्लास्ट में। तो प्रोसेस स्टार्ट क्लोरोप्लास्ट से ही होगा, ठीक है। तो अब यहाँ पे ध्यान से देखो, यहाँ पे आपका क्लोरोप्लास्ट में Dark Reaction होता है नॉर्मली, है ना। ये Dark Reaction के बारे में जब हमने पढ़ा था तो हमने सब कुछ पढ़ा था उसका कि क्लोरोप्लास्ट में कहाँ पे होता है, स्ट्रोमा में होता है, लाइट रिएक्शन थाइलाकोइड मेम्ब्रेन में होती है, सब चीज़ें आपको याद होंगी, ठीक है, वहाँ पे नहीं जाएंगे। तो क्लोरोप्लास्ट में आपका हो रहा है Calvin cycle, that is dark reaction, that is C three cycle, okay. आपको पता है कि यहाँ पे कौन सा सबस्ट्रेट यूज होता है, ribulose bisphosphate, ribulose one five bisphosphate, ठीक है। यहाँ तक आपको समझ में आया। उसके बाद क्या होता है कि ये जो होता है राइबुलोज are you B P जो होता है वो क्या करता है, अगर यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड होगा तो वो कार्बन डाइऑक्साइड को यूज़ करेगा, है ना, और कन्वर्ट हो जाएगा किस में, वन थ्री फॉस्फोग्लिसरेट में, ठीक है। लेकिन यहाँ पे देखो ध्यान से, यहाँ पे अभी क्या है, ऑक्सीजन है, है ना, ऑक्सीजन है यहाँ पे। तो अब इसकी जो यहाँ पे जो एंजाइम था RuBisco, उसकी Oxygenase activity एक्टिव हो जाएगी, तो क्योंकि यहाँ पे ऑक्सीजन है, ठीक है। तो उसने क्या किया कि C3 Cycle में जब कार्बन डाइऑक्साइड को यूज़ कर रहा था RuBisco enzyme, तो वो बना रहा था थ्री फॉस्फोग्लिसरेट, ठीक है, जो कि था थ्री कार्बन कंपाउंड। इस चीज़ को आप ध्यान रखना, ठीक है। लेकिन यहाँ पे ध्यान से जब आप देखोगे, देखोगे तो यहाँ पे जब RuBisco enzyme ऑक्सीजन को यूज़ कर रहा है, ये सबस्ट्रेट आपका आर यू बी पी जो है वो सबस्ट्रेट है, ठीक है। यहाँ पे आपका RuBisco enzyme है जो कि ऑक्सीजन को यूज़ कर रहा है और बना रहा है आपका टू फॉस्फोग्लिसरेट। यहाँ पे बन रहा था three phosphoglycerate C3 Cycle में, ठीक है। मैंने C3 Cycle इसलिए यहाँ पे रखी हुई ताकि आप अच्छे से कंपेयर कर, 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 कर पाएँ और समझ पाएँ, ठीक है। तो यहाँ पे बन रहा है टू फॉस्फोग्लिसरेट और ये जो टू फॉस्फोग्लिसरेट है ये है आपका टू कार्बन कंपाउंड, समझ रहे हो, टू कार्बन कंपाउंड। तो जो इसमें जो पहला प्रोडक्ट बनता है ना उसमें दो कार्बन होते हैं, इसलिए इसको बोलते हैं C2 Cycle. तो अब आपको C2, C3, C4 में कोई भी कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए। इसका जस्ट इसको इसलिए बोलते हैं C2, C3 क्योंकि इसका जो एक्चुअल प्रोडक्ट होता है या फर्स्ट स्टेबल प्रोडक्ट होता है वो होता है आपका कार्बन नंबर पे डिपेंड करता है। अगर पहला एक्चुअल प्रोडक्ट या पहला स्टेबल प्रोडक्ट में तीन कार्बन है तो उसको C3 Cycle बोलेंगे, जैसे कि Dark Reaction में बोल रहे थे हम। लेकिन यहाँ पे जो इसका पहला फर्स्ट प्रोडक्ट है वो है two phosphoglycerate and that is two carbon compound, इसलिए इसको C2 Cycle बोलते हैं। तो C2 का कंफ्यूजन खत्म, C2 क्यों बोलते हैं, गुड। तो यहाँ पे क्या होता है कि यहाँ पे दो आर यू बी पी यूटिलाइज होते हैं, दो ऑक्सीजन मॉलिक्यूल यूज होते हैं और बनते हैं आपके दो टू मॉलिक्यूल्स ऑफ टू phosphoglycerate, ठीक है। यहाँ तक समझ में आया, टू फॉस्फोग्लिसरेट, ओके। और टू फॉस्फोग्लिसरेट से बनता है आपका टू ग्लाइकोलेट, दो मॉलिक्यूल बनते हैं ग्लाइकोलेट के। किस में हो रहा है ये, क्लोरोप्लास्ट में, ठीक है। तो आपको यहाँ पे क्या क्या ध्यान रखना है, पहली चीज़ कि कौन सा मॉलिक्यूल कहाँ पे बनता है और कहाँ से कहाँ एंटर करता है, ये क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं। क्वेश्चन ये पूछा जाएगा कि ग्लाइकोलेट कहाँ बनता है और कहाँ ट्रांसपोर्ट होता है, तो it is synthesized into the chloroplast and transported into the peroxisome, है ना। ग्लाइकोलेट बना आपका कहाँ पे, क्लोरोप्लास्ट में, और ट्रांसफर हो गया आपका परऑक्सीसोम में। दो ग्लाइकोलेट बने थे, दो ग्लाइकोलेट आ गए इधर परऑक्सीसोम में। दो ग्लाइकोलेट से आपके कन्वर्ट हो जाते हैं दो ग्लाइऑक्सीलेट में, okay. Two glycolate are converted into the two glyoxylate molecules, ठीक है। और यहाँ पे क्या होता है, इस वाले प्रोसेस में ना क्या होता है कि ऑक्सीजन से कन्वर्ट होता है आपका एच टू ओ टू में, ठीक है, एच टू ओ टू में। और यहाँ पे एक एंजाइम होता है कैटलेज जो इस कन्वर्जन को करता रहता है, ओ टू से H two H two O two, ठीक है। तो ये कभी-कभी पूछ लिया जाता है कि कैटलेज एंजाइम कौन से स्टेप पे होता है और कहाँ पे ऑक्सीजन का कन्वर्जन होता है।
हाइड्रोजन परऑक्साइड में, ठीक है, एच टू ए टू बोलते हैं ना, हम्म, एक बार चेक कर लेना, ठीक है। उसके बाद दो ग्लाइऑक्सिलेट मॉलिक्यूल बन जाते हैं, उससे बनता है आपका दो glycine, two glycine molecules are formed from the two glyoxylate molecule. अब देखो यहाँ पे ग्लाइसिन बन गया, ठीक है। अब ये ग्लाइसिन कहाँ बन रहा है? परऑक्सीसोम में, और परऑक्सीसोम से एंटर कर रहा है ये ग्लाइसिन कहाँ पे? माइटोकॉन्ड्रिया में, ठीक है। तो इस चीज़ को याद रखना कि ग्लाइसिन बनता तो परऑक्सीसोम में है, लेकिन एंटर कर जाता है किसमें? माइटोकॉन्ड्रिया में। यहाँ तक समझ में आ गया, गुड। अब यहाँ पे क्या होता है, माइटोकॉन्ड्रिया में देखो दो ग्लाइसिन मॉलिक्यूल बने हैं, है ना, सबके दो दो मॉलिक्यूल हैं। ये चीज़ आप याद रखेंगे, हर एक छोटी छोटी चीज़ें आपको समझनी है और याद रखनी है, यही तो इसका मज़ा है, यहीं से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे बन रहे हैं दो ग्लाइसिन मॉलिक्यूल। अगर आप ग्लाइसिन, ग्लाइसिन क्या है? अमीनो एसिड है, याद है, है ना। तो अगर आप ग्लाइसिन का स्ट्रक्चर याद करने की कोशिश करेंगे तो आपको वहाँ पे याद आएगा कि उसमें दो कार्बन थे, है ना, एक कार्बन तो अल्फा कार्बन वाला और दूसरा कौन सा है, दूसरा कौन सा है, कार्बोक्सिलिक वाला, कार्बोक्सिलिक एसिड वाला, है ना। Glycine is the simplest amino acid, उसमें एक आर ग्रुप तो कुछ होता नहीं है, बस हाइड्रोजन होता है, है ना। तो उसमें एक कार्बन तो अल्फा कार्बन वाला हो गया, दूसरा कार्बोक्सिलिक एसिड वाला कार्बन हो गया, तो उसमें दो कार्बन्स होते हैं, ठीक है, ग्लाइसिन में। तो यहाँ पे दो ग्लाइसिन हो रहे हैं, इसका मतलब कितने कार्बन हो गए, चार कार्बन हो गए। There are four carbons in two molecules of glycine. यहाँ तक समझ में आ रहा है? तो ध्यान से समझना है यहाँ पे कि दो ग्लाइसिन से टू ग्लाइसिन से यहाँ पे कन्वर्जन होता है वन सीरीन में, एक सीरीन में कन्वर्ट हो जाता है दो ग्लाइसिन। अब यहाँ पे थोड़ा समझो, जो सीरीन होता है ना, ये सीरीन क्या है, सीरीन भी अमीनो एसिड है, है ना, और सीरीन में आपके तीन कार्बन होते हैं, ठीक है। इस लेक्चर को देखने के बाद आप ग्लाइसिन और सीरीन का स्ट्रक्चर देख लेना, आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। एक ग्लाइसिन में दो कार्बन होते हैं, तो दो ग्लाइसिन में चार कार्बन हो गए, okay, four carbons in two glycine. And when two glycines are being converted into one molecule of serine, तो वन मॉलिक्यूल ऑफ सीरीन में कितने कार्बन्स होते हैं, there are three carbon in one serine. तो क्या हुआ, चार ग्लाइसिन से तीन, चार, सॉरी, चार कार्बन से तीन कार्बन में कन्वर्जन हो रहा है, तो एक कार्बन तो कहीं रिलीज हो रहा है, इसका मतलब तो वही होता है यहाँ पे कि यहाँ पे जब दो ग्लाइसिन से एक सीरीन में कन्वर्जन होता है तो यहाँ पे एक सी ओ टू रिलीज हो जाता है। ये चीज़ याद रखना कि एक सी ओ टू रिलीज हो रहा है कहाँ पे, माइटोकॉन्ड्रिया में, राइट। और यहाँ पे एक सी ओ टू रिलीज होता है और एक अमीनो ग्रुप भी रिलीज होता है, अमोनिया जिसको बोलते हो, अमोनिया बोल सकते हो। तो यहाँ पे एक अमोनिया और एक कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज होता है कहाँ पे, माइटोकॉन्ड्रिया में, ठीक है। और एंजाइम कौन सा होता है, ग्लाइसिन डी कार्बोक्सिलेज। तो इस वाले स्टेप को जरा ध्यान से आप समझना, ध्यान से सारे स्टेप को समझना है, सबको याद रखना है, ठीक है। दो तीन बार पढ़ोगे साइकिल को अपने आप दिमाग में सेट हो जाएगा।
ठीक है। तो यहाँ पे ग्लाइसिन डी कार्बोक्सिलेज क्या करता है, दो ग्लाइसिन मॉलिक्यूल को एक सीरीन मॉलिक्यूल में कन्वर्ट करता है और यहाँ पे रिलीज होता है एक कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है। क्यों? क्योंकि चार कार्बन से तीन कार्बन में कन्वर्जन हो रहा है तो एक कार्बन रिलीज हो रहा होगा किसकी फॉर्म में, कार्बन डाइऑक्साइड की फॉर्म में, ठीक है। और यहाँ पे एक एन ए डी एच बनता है। तो ये चीज़ें आपको माइटोकॉन्ड्रिया के बारे में याद रखनी है। फिर क्या होता है कि ये जो सीरीन होता है ये आपका माइटोकॉन्ड्रिया से वापस चला जाता है किसमें, परऑक्सीजोम में, ठीक है। और परऑक्सीजोम में क्या होता है, ये सीरीन कन्वर्ट हो जाता है आपका हाइड्रोक्सी पायरुवेट में, ठीक है। फिर हाइड्रोक्सी पायरुवेट आपका कन्वर्ट होता है किसमें, ग्लिसरेट में। अब ये सब एक एक मॉलिक्यूल है, one molecule of serine is converted into one molecule of hydroxypyruvate and one molecule of hydroxypyruvate is converted into the one molecule of glycerate. और यहाँ पे एक एन ए डी एच यूज होता है, एक एन ए डी एच आपका यहाँ पे सॉरी यहाँ पे एन ए डी एच बन रहा है और यहाँ पे एन ए डी एच यूज हो रहा है, ठीक है। अब जब ये ग्लिसरेट बन जाता है कहाँ पे, परऑक्सीजोम में, तो ये ग्लिसरेट एंटर करता है कहाँ पे भाई, क्लोरोप्लास्ट में, ठीक है। और क्लोरोप्लास्ट में ग्लिसरेट कन्वर्ट होता है आपका थ्री फॉस्फोग्लिसरिक एसिड या थ्री फॉस्फोग्लिसरेट, जिसको थ्री पी जी ए भी बोल सकते हो, ठीक है। और यहाँ पे आपकी एक ए टी पी यूटिलाइज होती है ग्लिसरेट से थ्री फॉस्फोग्लिसरेट में, क्योंकि ग्लिसरेट से क्या बन रहा है, थ्री फॉस्फोग्लिसरेट, यहाँ पे फोस, एक फोस, फॉस्फेट ऐड हो रहा है, और फॉस्फेट कौन ऐड करता है, ए टी पी से वो फॉस्फेट ग्रुप ऐड होता है। तो ए टी पी से ए डी पी में कन्वर्जन हो रहा है, तो ए टी पी का एक फॉस्फेट जो है वो ग्लिसरेट में ऐड हो गया और वो बन गया थ्री फॉस्फोग्लिसरेट, ठीक है। और आप जरा C3 Cycle पे आ जाओ, थ्री फॉस्फोग्लिसरेट ये रहा, थ्री फॉस्फोग्लिसरेट। तो ये जो थ्री फॉस्फोग्लिसरेट होता है ये आपका एंटर कर जाता है Calvin Cycle में, ठीक है। थ्री फॉस्फोग्लिसरेट आपका एंटर कर जाता है Calvin Cycle में, ठीक है, वापस, और फिर वही साइकिल चलती है C2 Cycle. तो इस तरीके से C2 Cycle कंटिन्यूसली चलती रहती है। तो आपको क्या क्या याद रखना है, एक तो याद रखना है कि कौन सा चीज़ Calvin Cycle में एंटर करता है और कहाँ पे। Three P G A enters into the Calvin cycle during C two pathway, C two cycle, और वो क्लोरोप्लास्ट में होता है, ठीक है। दूसरी चीज़ आपको याद रखनी है कौन सी चीज़ कहाँ बनती है और कब कहाँ से कहाँ एंटर करती है, ठीक है। फिर आपको इस वाले कंसेप्ट को जो मैंने समझाया था वो यहाँ पे याद रखना है। पहला प्रोडक्ट जो बनता है वो टू कार्बन कंपाउंड बनता है, two phosphoglycerate, that's why it is known as C two cycle, ये चीज़ आपको याद रखनी है। और C2 Cycle के बारे में जो मैंने RuBisco के बारे में बताया आपको कि इसके पास डुअल एक्टिविटी होती है, उसको ध्यान में रखना है और इसका सीक्वेंस याद रखना है, सी पी एम, क्लोरोप्लास्ट, पेरोक्सिसोम और माइटोकॉन्ड्रिया, ठीक है। तो I hope कि ये C2 Cycle आपको आज अच्छे से समझ में आ गया होगा, है ना। अब इसके जो दो तीन इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बचे हैं उसको डिस्कस कर लेते हैं, क्योंकि अब आपने साइकिल समझ ली है तो ये आपको आराम से समझ में आ जाएगा। हमने यहाँ पे एक एंजाइम की बात की थी, ग्लाइसो ग्लाइसिन डी कार्बोक्सिलेज। तो glycine decarboxylase is Exclusively found in mitochondria, है ना, समझ में आ गया। And it catalyse the conversion of two molecules of glycine into one molecule of serine, one ammonia and carbon dioxide, ठीक है। तो अब ये जो अमोनिया और कार्बन डाइऑक्साइड बने हैं इनका क्या होगा, serine and ammonia are recycled back. Serine जो ये है ये भी रिसाइकिल हो जाता है Pathway में और अमोनिया भी रिसाइकिल हो जाता है Pathway में, ये भी एंटर कर जाता है इधर, ठीक है, ओके, ये भी इधर परऑक्सीसोम में एंटर करके कहीं ना कहीं यूटिलाइज हो जाता है। अभी उसकी ज़रूरत नहीं है, जब हम बाद में कभी डिटेल में पढ़ेंगे तब मैं इस पाथ, ये Pathway एक्चुअली बहुत बड़ा है, ठीक है, लेकिन क्वेश्चन सिर्फ यहीं से पूछे जाते हैं तो मैं इस, अभी यही डिस्कस कर रहा हूँ क्योंकि आपको अभी ज़्यादा कुछ इधर उधर नहीं करना, ठीक है। तो अमोनिया और सीरीन क्या होता है, रिसाइकिल हो जाते हैं साइकिल में, यूज़ हो जाते हैं, रीयूज़ हो जाते हैं, लेकिन यहाँ पे क्या होता है कि एक कार्बन डाइऑक्साइड वेस्ट हो जाता है, ठीक है, खर्च हो जाता है इस प्रोसेस में, ठीक है, अपनी अपनी कुर्बानी दे देता है। इसीलिए ये जो Photorespiration है ना, ये अच्छा नहीं होता प्लांट के लिए, ठीक है, बेचारा प्लांट है ना। तो क्योंकि यहाँ पे Photosynthesis में तो कार्बन डाइऑक्साइड को यूज़ करना था ना प्लांट को और बनाना था ग्लूकोज, लेकिन यहाँ तो कार्बन डाइऑक्साइड वेस्ट हो रहा है ना, देख रहे हो कितनी नेगेटिविटी है इस Pathway में, ठीक है। ये कार्बन डाइऑक्साइड यूज़ नहीं कर पा रहा और यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड खर्च हो जा रहा है। जहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज हो रहा है वहाँ पे RuBisco enzyme प्रेजेंट नहीं है। अगर यहाँ RuBisco enzyme प्रेजेंट होता और C3 Cycle यहाँ हो रही होती तो क्या होता, वो सी टू सी ओ टू को एक्सेप्ट कर लेता, क्योंकि यहाँ पे कहीं पे भी ऑक्सीजन नहीं है, है ना। तो ये सब कंसेप्ट्स हैं, आप जब ध्यान से Pathway को समझोगे ना तो आपको मज़ा आएगा। तो यहाँ पे C3 Cycle अगर हो रही होती तो यहाँ पे देखो कंटिन्यूसली सी ओ टू रिलीज हो रहा है, है ना, लेकिन यहाँ C3 Cycle है नहीं तो वो एक्सेप्ट कर नहीं पाएगा RuBisco, तो ये क्या हो रहा है, ये वेस्ट हो रहा है। यहाँ पे C3 Cycle है तो यहाँ सी ओ टू नहीं है। तो यही खूबसूरती है पाथवेज की। तो C2 Cycle या photorespiration is a negative pathway for the plant that inhibits photosynthesis, that is very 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 important for the plant survival and development. और वो सिर्फ प्लांट्स के लिए नहीं, हम लोगों के लिए भी। तो ये था Photorespiration के बारे में, है ना। और लास्ट चीज़ बता दूं कि जो Photorespiration है, मैंने यहाँ पे लिखना भूल गया शायद, Photorespiration को हम लोग Glycolate Pathway भी बोलते हैं, है ना, क्योंकि यहाँ पे देखो ग्लाइकोलेट आ रहा है, ग्लाइकोलेट आ रहा है, तो इसको Glycolate Pathway भी बोलते हैं। तो ये चीज़ आप नोट कर लेना, इसको Glycolate Pathway भी बोलते हैं। और लास्ट पॉइंट है वारबर्ग इफेक्ट। इसमें क्या होता है, in the presence of oxygen the rate of carbon fixation is decreased. Carbon fixation तो हो ही नहीं पा रहा ना बेचारा, तो वो उसका जो रेट ऑफ फिक्सेशन था कार्बन का वो डिक्रीज हो गया। And this effect is called Warburg effect. तो इस लाइन को स्पेसिफिक स्पेशली याद रखना कि वारबर्ग इफेक्ट किसको बोलते हैं। तो ये सब था Photorespiration के बारे में, ठीक है। अब जब आपको समझ में आ गया है कि क-, कुछ कंडीशंस ऐसी होती है जहाँ पे प्लांट्स सी ओ टू को यूज़ नहीं कर पाता क्योंकि सी ओ टू का कॉन्सेंट्रेशन एनवायरनमेंट में लो है, ऑक्सीजन का कॉन्सेंट्रेशन एनवायरनमेंट में हाई है, तो उस केस में क्या होगा, प्लांट क्या Photosynthesis नहीं करेगा?
ऐसा नहीं है। अगर कुछ ड्रॉबैक्स हैं एनवायरनमेंट में तो उसको ओवरकम करने के लिए भी कुछ प्रोसेस हैं, कुछ पाथवेज हैं, और उन्हीं को हम पढ़ेंगे नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। और वो है सी फोर पाथवे और कैम पाथवे। तो वो दोनों पाथवे जो है ना, उन पाथवेज को हम बोल सकते हैं कार्बन कॉन्सेंट्रेटिंग पाथवे। वो क्या करते हैं ना कि जहाँ पे भी कार्बन डाइऑक्साइड एनवायरनमेंट में कम है, कम है, कम है, तो वो क्या करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड को कॉन्सेंट्रेट करते हैं पहले प्लांट के लिए, ठीक है। वो जो पाथवे होता है सी फोर और कैम कॉन्सेंट्रेट करते हैं ताकि RuBisco सी ओ टू को यूज़ कर पाए, है ना। जब कॉन्सेंट्रेट होगा कार्बन डाइऑक्साइड तो ज़्यादा हो जाएगा प्लांट के अंदर इकट्ठा, फिर वो आराम से अपना C3 Cycle चला सकते हैं, ठीक है। तो जो C2 Cycle होता है वो C3 Cycle वाले प्लांट में देखने को मिलता है, ठीक है। समझ में आ रही है ये चीज़? ये चीज़ अगर क्वेश्चन एग्जाम में आएगी क्या C2 Cycle ऐसे प्लांट में मिलता है जिसमें C3 Cycle होती है, तो हाँ, तभी तो वो C3 Cycle को अफेक्ट करता है, ठीक है ना, सी C3 Cycle को इनहिबिट करता है, ठीक है। तो अब हम इसके बाद पढ़ेंगे क्या, कैम पाथवे और सी फोर साइकिल, ठीक है, और वो लास्ट होगा Photosynthesis का, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो।